नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में पटवार भर्ती परीक्षा की एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर हम चर्चा करेंगे। और हाल ही में जो एग्ज़ाम्स हुए, यहाँ बहुत सारे विद्यार्थी थोड़ा चिंतित हैं कि एग्ज़ाम्स का लेवल सरल रहा था, कुछ कह रहे हैं कठिन रहा था। तो यहाँ पर इन चारों प्रश्नों का अगर हम देखा जाए तो ओवरऑल एवरेज पेपर कहा जा सकता है। मतलब पेपर ना तो ज़्यादा सरल था और ना ही ज़्यादा कठिन था, एवरेज पेपर था, तो कट ऑफ भी एवरेज ही रह सकती है। तो यहाँ हर अलग अलग कैटेगरी वाइज मेल और फीमेल की एक्सपेक्टेड स्कोर जो है, अगर इतना स्कोर रहता है, इससे पाँच नंबर आप आसपास कम कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। वैसे 205 बताया जैसे जनरल के अंदर, तो वहाँ 205 से 4-5 नंबर ऊपर भी रह सकता है, 4-5 नीचे नंबर कम भी रह सकता है। यहाँ मेरा एक निजी मत है, ये आ, मेरा एक अनुमानित अनुमान है कि ये इतनी कट ऑफ रह सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चर्चा करते हैं। सबसे पहले कैटेगरी वाइज अगर जनरल कैटेगरी में कोई स्टूडेंट मेल जो है उसका अगर 205 नंबर आ रहा है तो वो मान सकता है कि उसका चांस बन सकते हैं। यहाँ 205 से 5 नंबर ऊपर मान लेना आप, अगर ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा 210 के आसपास जा सकती है। एवरेज 205 से 5 नंबर कम या 5 नंबर ज़्यादा, इसको हम ओवरऑल मिनलाइज करें तो 200 से 210 के बीच जो है यहाँ पर रह सकती है जनरल की कट ऑफ, 200 से 210 के बीच। ये तो बात हो जाएगी जनरल में मेल की। इसी प्रकार हर तरह का जो नंबर यहाँ दे रखा है उसमें आप पाँच नंबर प्लस माइनस कर सकते हैं और ये एवरेज निकाल सकते हैं यहाँ पर। और दूसरी कैटेगरी की बात करूँ अगर मैं ई डब्ल्यू एस की, तो वहाँ पर भी 195 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो ज़रूर आपके चांस बन रहे हैं और ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। अगर 190 और 200 के बीच में आपका नंबर है तो आपके ज़रूर चांस बन रहे हैं ई डब्ल्यू एस के अंदर भी। और दूसरी कैटेगरी है ओ बी सी। ओ बी सी में अगर आपके 200 का स्कोर बन पा रहा है, अगर आपके 100 सवाल सही हो रहे हैं तो ज़रूर चांस है यहाँ पर भी ओ बी सी के अंदर भी। एम बी सी की बात करूँ अगर, तो एम बी सी के अंदर अगर एक सौ अस्सी सॉरी एक सौ नब्बे से, इसमें पाँच नंबर आप प्लस कर लेना, एटी फाइव, एक सौ पिचासी से वन एटी फाइव से वन नाइन्टी फाइव के बीच जो है वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। यहाँ पाँच नंबर प्लस कर लेना, पाँच नंबर माइनस कर लेना, इन दोनों के बीच जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। एम बी सी में 185 से 195 के बीच जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। और अगली कैटेगरी है एससी कैटेगरी। एससी कैटेगरी में यहाँ पर एक सौ पिचासी मतलब 180 से अगर 190 के बीच आपका नंबर आ रहा है तो वहाँ एससी कैटेगरी में भी आपके सिलेक्शन के भरपूर चांस हैं। अगली कैटेगरी की बात करूँ यहाँ पर, तो अगली कैटेगरी में एसटी कैटेगरी जो है वहाँ पर भी 180 के आसपास अगर आपका स्कोर कार्ड आ रहा है, अगर 180 मतलब यहाँ पर भी आप पाँच नंबर कम कर लीजिए, एक सौ पचहत्तर से 175 से अगर 185 के बीच आपका अगर रिपोर्ट बन रहा है तो ज़रूर ज़रूर आपके चांस बन रहे हैं यहाँ पर, निश्चित रहिए। आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार करवा लीजिए। कुछ इसी तरह का जो कट ऑफ है वो फीमेल में भी रहने वाला, फीमेल के अंदर भी अगर आप जनरल से हैं और अगर 190 आप स्कोर कर पा रहे हैं तो यहाँ पर भी आपके चांस बन रहे हैं। 190 में आप पाँच नंबर प्लस कर लेना, पाँच माइनस कर लेना, एवरेज इसके बीच जो है कट ऑफ रहेगी, मतलब एक सौ पिचासी से लगाकर एक सौ पंचानवे के बीच एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। एक बार फिर कह रहा हूँ मैं, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ मेरा एक अनुमानित अनुमान है और उस आधार पर बता रहा हूँ मैं। हालांकि मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट से डिस्कस किया है इस बारे में और उनके सारे बहुत सारे विद्यार्थियों को उनका जो रिपोर्ट कार्ड है उस पर हमने रिव्यू करने के बाद ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाई है, तो ये कुछ रह सकता है ऐसा कुछ। और ई डब्ल्यू एस फीमेल की बात करूँ अगर अगली कैटेगरी में, तो ई डब्ल्यू एस फीमेल के अंदर 180 नंबर, ओ बी सी के अंदर भी 180 नंबर फीमेल में, एम बी सी के अंदर भी 160 नंबर, एस सी फीमेल के अंदर 150 नंबर और एस टी फीमेल के अंदर 155 नंबर। यहाँ पर पाँच नंबर आप विशेष ध्यान रखें, पाँच नंबर प्लस कर लेना और पाँच नंबर माइनस कर लेना इन दोनों कट ऑफ के बीच जो है। जैसे मान लीजिए एक बार फिर से बता लेता हूँ आपको कि जनरल का बताया अगर 205 नंबर, तो यहाँ जनरल के एक्सपेक्टेड कट ऑफ 200 से लगाकर 210 के बीच रह सकती है, ऐसा ये अनुमान है। तो यहाँ पर आप पाँच नंबर प्लस कर लेना, पाँच नंबर माइनस कर लेना। इस रिपोर्ट कार्ड के आधार पर अगर आपका नंबर ऐसा बन रहा है, इतने नंबर आप बन रहे हैं, मतलब यहाँ पर यह भी ध्यान रखना, आप केवल ये प्रश्न सही करने के बाद भी नहीं, नेगेटिव मार्किंग जो है आप कैलकुलेट कर लेने के बाद अगर आप तीन सवाल गलत करते हो तो एक सही सवाल के नंबर कट दिए जाएंगे और वो सारा नेगेटिव आप कैलकुलेट कर लेने के बाद आपका अगर रिपोर्ट कार्ड ऐसा कुछ बन पा रहा है तो आप ज़रूर ज़रूर आपके लिए भरपूर चांस बन रहे हैं। और आपका स्कोर क्या बन पा रहा है ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये था एक छोटा सा विषय जहाँ पर मैंने आपके समक्ष पटवार भर्ती परीक्षा की एक्सपेक्टेड कट ऑफ मेरा निजी विचार जो आपके साथ साझा किया है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें और आगे जुड़े रहें। धन्यवाद।